जै महाकाल दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ भले चेंगे होंगे मज़े में होंगे दोस्तों यदि आपको भी ऐसा लगता है कि आप भरपूर प्रैत्ने कर रहे हैं पैसे कमाने के लिए हर संभव आप काम कर रहे हैं प्रैत्ने कर रहे हैं लेकिन फिर भी कहीं न कहीं चूग हो जाती है, किस्मत आपका साथ नहीं दे रही है, आप अपनी तरफ से पूरा योगदान दे रहे हैं, लेकिन आपको किस्मत का सपोर्ट नहीं मिल रहा है, सहरा नहीं मिल रहा है, जिसके चलते आप पीछे पड़ रहे हैं, तो आपको ये उपाय करना चाहिए जो मैं आज आपको बताने वला हूँ इस उपाय के करने से आप जितनी भी महनत करेंगे उसका आपको भरपूर फर मिलेगा आपको ये महसूस होगा कि अभी तक आप जो काम कर रहे थे उसमें जितना आपको पैसा मिलना चाहिए था जितनी आपकी आमदन होनी चाहिए थी जितनी आपकी प्रसिद्धी होनी चाहिए थी जितना बड़ा आपका फेलावा होना चाहिए था उतना यदि नहीं हो रहा है तो इस उपाई के करने के बाद में आप महसूस करेंगे कि आप वो सब कुछ हासिल कर रहे हैं जो आप पहले सोच रहे थे कि मुझे काम कर रहा हूँ तो मुझे काम के बदले में ये ये चीजे मिलनी चाहिए थी कि मैंने मेहनत तो पूरी की है लेकिन किस्मत का साथ नहीं मिल रहा है कुछ लोगों के बारे में ऐसा कहा जाता है कि अगला बंदा किस्मत का धनी है किस्मत ही है किस्मत लेकर पेदा हुआ है कि जो भी काम करता है उसमें उसे सफलता मिलती है तो कुछ प्रारब्ध ऐसे होते हैं लोगों के कि जिनके चलते वो व्यक्ति जिस किसी भी काम में हाथ डालते हैं या जिस किसी भी काम को अपने हाथ में लेते हैं हर उस काम में उनको सफलता मिलती है लेकिन यदि मान लीजिए कि आपका प्रारव्ध ऐसा नहीं है तो आप इस जनम में इसे हासिल कर सकते हैं इसे पा सकते है कुछ देवी देवताओं की आप पूजा अर्चना करें यदि नहीं कर सकते हैं तो कुई तंत्र मंद्र टोना टोटका करें कुछ ऐसी विधी करें के जिससे माता लक्षमी आप पर प्रशन हो जाए या आप जो कोई भी काम कर रहे हूं जो कुछ भी चाहते हूं उसमें उन देवी देवताओं की आप मदद ले उनको प्रशन करें उन ग्रोहों को आप मजबूत करें जो आपको इच्छित फल प्रदान करें तो यदि आप नामना चाहते हैं पैसा चाहते हैं तो इसके लिए आपको माता लक्षमी को प्रशन करना होगा और इसका एक उपाय आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस उपाय के करने से आप जो चाहते थे वो चीज आपको मिलने लग जाएगी तो दोस्तों यदि आप हमारी चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दू कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचिंतम ग्रंतों में छुपे हुए कई ऐसे गूड रहस हैं जिन्हें बताते हैं और यदि आप भी इनी तरह के ग्यान में रूची रखते हैं तो अभी हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए इससे हमारे द्वारा बताएगे उपाई आप तक आसानी से और तेजी से पहुंचेंगे ठीक है तो चलिए दोस्तों बताता हूं वह उपाई के जिसको करने से माता लक्ष्मी आप पर अतिसी घर प्रशन होंगी और आपको इच्छित फल का वर्दान प्रदान करेंगी तो आपको करना क्या है कि रात्री के आपको इस उपाई को रात्री के दूसरे पहर में करना है जब चंद्र उदे हो जाता है सुर्यास्त हो जाता है उसके बाद रात्री का जो पहला पहर आता है इसे आपको छोड़ देना है और दूसरे पहर में आपको इस उपाय को करना है और बारा बजे के पहले पहले तक इस उपाय को आपको कर ही लेना है तो आपको करना क्या है कि जब आप सोने के लिए जा रहे हैं उसके पहले आप खाना वाना खा लेते हैं उसके भाद में आप क्या क करें पूर्वा भी मुख हो करके बेठे यानि पूर्व की तरफ मुख करके बेठ जाएं और मैं जो मंत्र बता रहा हूं इस मंत्र की आपको एक माला करनी है 108 दवे बोलना है ओम त्रिपुर सुंदरी मम ग्रहे आगच आगच बहुत ही प्रेम पूर्वक बोलना है त्रिपु प्रसाथ चड़ा दें आपको पहले दिन ये करना है तो प्रेम पूर्वक बहुत सुंदर से उसकी इस्थापना कर लें अपने सामने रख लें गीका एक दिया जला दें दुबबत्ति करतें और मंत्र बोलें ओम त्रिपुर सुंदरी मम ग्रह आगच आगच इस मंत्र की आ आपको एक माला करनी है 108 दफे बोलना है किसी भी मीठी चीज का प्रसाथ चड़ा दें आपको पहले दिन ये करना है इसके बाद नित्य जब भी आप सोने के लिए जा रहे हैं तो आप क्या करें नित्य 11 दफे 21 दफे 51 दफे जब तक भी आप चाहें इस मंत्र को बोलें आप बोले, 11 दफे कम से कम बोले या 21 दफे लेकिन प्रेम पुर्वक बोलें जैसे आफ फास्तों में माता लक्ष्मी को अपने घर में ब्लाना चाहते हैं इस तरह से आप उनको बोले, कि वो आपके घर में आकर वास करें इस तरह से आप इस मंत्र का जाप करें, आप देखेंगे कुछ ही दिनों में, रातो रात आपकी किस्मत पलट जाएगी आप जो काम कर रहें उसको करते रहें, सिद्धत से करते रहें उसी काम में आपको देखना आपकी मेहनत का भरपूर फल मिलने लग जाएगा ठीक है, तो चलिए दोस्तों अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजे विदा और आप लोग देखते रहें देव प्रकास और अपने जीवन में लाभनवित होते रहें धन्यवाद